Hello students, welcome back to my YouTube channel. आज हम Maharashtra State Board के इंग्लिश का जो सिलेबस है 12th class का, उसके लिए जो हमें QUESTION BANK बोर्ड की तरफ से प्रोवाइड की हुई है वो QUESTION BANK का सॉल्यूशन देखने जा रहे हैं। इससे पहले भी हमने एक पार्ट बनाकर रखा हुआ है जिसके अंदर हमने कुछ जो पैसेजेस है उसका सॉल्यूशन दिया हुआ है। अगर आपने अब तक नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, पहले वो देख लो और उसके बाद में आज का जो वीडियो है उसको कंटिन्यू कर सकते हो, क्योंकि हमने इससे पहले दो पैसेजेस कवर कर रखे हैं। आज के इस वीडियो में हम नेक्स्ट जो भी पैसेजेस आएंगे उसका सॉल्यूशन बड़े ही ईजी तरीके से देखेंगे। चलिए तो फिर हम शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप हम हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो नीचे जो लाल रंग का बटन है उसे प्रेस कीजिए और हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिए, ताकि जब भी हम ट्वेल्थ इंग्लिश का कोई नया वीडियो अपलोड करेंगे उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करेगी। चलिए तो फिर शुरू करते हैं। बच्चों देखिए, यहाँ पे जो तीसरा वाला जो पैसेज दिया हुआ है उसमें लिख रहा है कि read the extract and complete the activity given below. यहाँ पे हमें एक पैसेज दिया हुआ है और ये पैसेज के ऊपर जितने भी सारे क्वेश्चंस हमें पूछे जाएंगे उन सारे क्वेश्चंस का आंसर हमें लिखने को बोल रहा है। यहाँ हमें अगर से आपको अच्छे तरीके से अगर दिखाई दे रहा है तो आप लोग समझ गए होंगे कि ये हमें सोपी वाला जो चैप्टर है उसका एक छोटा सा पैसेज दिया हुआ है और ये पैसेज के ऊपर जो है हमें यहाँ पे क्वेश्चंस दिए हुए हैं। और क्वेश्चन का जो पैटर्न है सिंपल फैक्चुअल क्वेश्चन, उसके बाद जो है कॉम्प्लेक्स फैक्चुअल क्वेश्चन और उसके बाद जो है web diagram, grammar, personal response, इस तरीके से ही क्वेश्चन हमेशा पूछा जा रहा है और उसी तरीके से हम लोग जो है प्रिपरेशन करने वाले हैं। देखिए अब ये पैसेज हम सारा के सारा नहीं पढ़ेंगे क्योंकि हमने ऑलरेडी इसके ऊपर भी वीडियोस बनाए हुए हैं। अगर आपने अब तक वो भी नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो सारे के सारे वीडियोज़ की लिंक दी हुई है, वो भी आप देख सकते हो। और हम जो है यहाँ पे डायरेक्टली आंसर्स देखेंगे ताकि कम से कम टाइम में हम जो है ये सारे के सारे जो QUESTION BANK है इसका सॉल्यूशन आप लोगों तक प्रोवाइड कर सके। ठीक है, चलिए ये जो क्वेश्चन नंबर वन है देखिए क्या लिख रहा है। ए वन में क्वेश्चन है, हमें दो मार्क्स के लिए पूछा गया है। क्वेश्चन क्या है, Soapy's attempt to get into winter Iceland. Soapy के जो अटेम्प्ट है, जो कोशिशें हैं विंटर आइसलैंड में जाने के लिए, वो कौन कौन सी थी? एक अटेम्प्ट और दो अटेम्प्ट, हमें दो कोशिशें उसकी लिखनी है। अब इसने जो है ये सारे पैसेज के अंदर हम बारीकी से अगर देखें तो कई सारी कोशिशें उसने की थी, ठीक है, लेकिन हमें क्या करना है, इन कोशिशों में से सिर्फ दो कोशिशें निकाल कर लिखनी है। अब यहाँ हमें दो मार्क्स के लिए पूछा है, यानी एक कोशिश एक मार्क के लिए, छोटे से टाइम के अंदर, कम से कम टाइम के अंदर हम लोग लिखेंगे। अब पहली कोशिश उसने क्या की थी कि उसने एंटर करने की कोशिश की थी, entering into the into the restaurant, ठीक है, रेस्टोरेंट विदाउट मनी। उसके पास पैसा नहीं था और बिना पैसे के उसने जो है रेस्टोरेंट में घुसने की कोशिश की और उसे उसका जो इरादा था कि बिना पैसे का अगर से मैं यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें खाऊं, यानी उसने wine, cheese, cup of tea और सिगारेट ये पीने की खाने की सोची थी। उसने सोचा कि मैं ये सारी चीज़ें खा लूँगा और पैसे नहीं दूंगा तो ये जो लोग हैं यहाँ का, इसका जो होटल का मालिक है या जो हेड वेटर है वो मुझे क्या करेगा, यहाँ पे विंटर आइसलैंड में भेज देगा। विंटर आइसलैंड बच्चों याद रहे, विंटर आइसलैंड का मतलब है यहाँ पे जेल। सोपी के लिए तो वो विंटर आइसलैंड था, हमारे लिए वो रहेगी जेल। ओके, ये पहली, पहला अटेम्प्ट है। और जो सेकेंड वाला अटेम्प्ट है वो उसने क्या किया, कई सारी चीजें की उसने, लेकिन हम लोग ऐसा लिख सकते हैं dashing a stone, dashing a stone, उसने एक पत्थर उठाया और दे मारा through, through the window, window of a shop. ठीक है, एक वहां पे शॉप उसे नजर आई, उसने क्या किया, एक छोटा सा स्टोन उठाया, पत्थर उठाया और वो शॉप के विंडो के ऊपर दे मारा ताकि लोग उसे अरेस्ट कर ले और उसे जो है विंटर आइसलैंड में भेज दे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो दोनों भी बार क्या हो गया, नाकाम रहा। ठीक है, तो ये हो गया हमें ये एक अटेम्प्ट एक मार्क के लिए, एक अटेम्प्ट एक मार्क के लिए। ये जो क्वेश्चन था हमें टू मार्क्स के लिए यहाँ पे पूछा गया था। अब जो नेक्स्ट वाला क्वेश्चन है वो देख लेते हैं। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में क्या पूछा है, complete the given statement in thirty words. तीस शब्दों के अंदर हमें जो है ये जो स्टेटमेंट है उसको कंप्लीट करना है, यानी उसके आगे हमें जो है पांच से छह लाइनें और लिखने हैं। क्वेश्चन क्या है, Soapy couldn't enter the restaurant because, Soapy restaurant के अंदर प्रवेश नहीं कर सका। इसकी वजह क्या थी, क्यों वो रेस्टोरेंट के अंदर नहीं पहुंच सका, ये हमें लिखना है थर्टी वर्ड्स के अंदर। अब यहां तक आधी लाइन दी हुई है, ये जो लाइन है हमें कंप्लीट करना है दो मार्क्स के लिए। अब इसके अंदर कई सारी चीजें हम लिख सकते हैं, जैसे कि, अ, मैं आपको बोल देता हूं ओरली, आप लोग लिख लो, ठीक है, थोड़ा सा स्लोली बोल दूंगा कि Soapy couldn't enter the restaurant because though he was shaven, his coat was trim and he had a neat black bow, and the portion of him that show above the table would raise no doubt in the waiter's mind. When Soapy set foot inside the restaurant door, the head waiter's eye fell upon his tattered trouser and decadent shoes. He recognized the poor condition of Soapy, and that's why Soapy couldn't enter the restaurant. ठीक है, इस तरीके से अगर इसे हम लिख देंगे तो यहां हमें मिलेंगे कंप्लीटली टू मार्क्स। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां पे जो थर्ड नंबर का क्वेश्चन है उस पे थोड़ी सी नजर डाल दो। Soapy had confidence in himself from the lowest bottom of his waist upward. Here the lowest bottom of his waist upward means what? यानी सोपी को जो है अपने आप पर बड़ा कॉन्फिडेंस था, आत्मविश्वास था। और कहां आत्मविश्वास था? अपर पार्ट, यानी उसके शरीर का जो ऊपरी भाग था उसके ऊपर उसे बहुत भरोसा था। क्यों? यहां पे पूछा गया है कि what is it mean, कि उसका मतलब क्या है। तो उसका मतलब हम अगर से यहां लिखना चाहे तो मैं आपको थोड़ा सा लिख देता हूं या फिर आपको जो है ओरली बोल दूंगा। It mean that, मैं यहां पे लिख देता हूं आपके लिए। ओके, it mean that, उसका ये मतलब है कि उसके जो ऊपर के जो कपड़े थे वो बहुत अच्छे थे। That he was confident, he was confident, confident about his, about his appearance, appearance as he was, as he was shaven. उसने जो है दाढ़ी अच्छे से की थी, शेवन, कॉमा देंगे। His coat was, his coat was neat, ठीक है, या फिर हम ऐसा लिखेंगे trim and neat, and neat. उसका जो कोट था वो बहुत अच्छे तरीके से सिलाया हुआ था और बेहतरीन तरीके से पहना हुआ भी था। ही थॉट, उसने सोचा, he, he thought no one could, he thought no one could suspect, suspect due to the rich coat, the rich coat that he was wearing. इस तरीके से हम लोग लिख सकते हैं। And he could easily, and he could easily reach a table, he could reach easily a table in the restaurant, in the restaurant. The portion of, the portion of him at upper side was good. ठीक है, उसके बाद जो है अच्छे तरीके से कपड़े थे, क्योंकि उसका जो कोट है वो बढ़िया था, ट्रिम एंड नीट था, उसने शेवन की हुई थी, उसने जो है ब्लैक बो इस्तेमाल किया हुआ था, तो उसको ऊपर के जो भाग है उसका जो पहनावा था उसके ऊपर पूरी तरह से कॉन्फिडेंस था, ये उसका मतलब होता है। ठीक है, अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये जो इतना अगर से आपने भाग लिख दिया होगा तो वो रहेगा आपके लिए 2 मार्क्स के लिए। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। ए फोर में जो क्वेश्चन पूछा हुआ है उसके तरफ देखते हैं। If a person try to damage the public property, how you will react in such a situation? Write your response in 3 to 4 lines. अब यहां हमें जो है ये क्वेश्चन है पर्सनल रिस्पॉन्स का। ठीक है, पर्सनल रिस्पॉन्स के अंदर हमें जो है इसका जवाब लिखना पड़ेगा। हर स्टूडेंट का जो आंसर है इसके अंदर अलग-अलग आ सकता है। ठीक है, मैं आपको जो है कुछ आइडिया दे देता हूं कि आप किस तरीके से लिख सकते हो। देखिए यहां 3 से 4 लाइनों में लिखना है। क्वेश्चन ये है कि अगर से कोई, अ, बंदा, कोई इंसान जो है पब्लिक प्रॉपर्टी को नुकसान करने की कोशिश करता है, डैमेज करने की कोशिश करता है, तो यहां पे आपका रोल क्या रहेगा, आप क्या करोगे? तो देखिए, अ, इसमें हम ऐसा लिख सकते हैं कि if a person try to damage the public property, I will react in such a situation like, uh, I will try to understand the reaction of reaching like this, कि इस इंसान के बारे में मैं सोचूंगा कि ये ऐसा क्यों कर रहा है, क्यों डैमेज करने की कोशिश कर रहा है। I will convince him not to do like this, मैं उसे कन्विंस करने की कोशिश करूंगा, उन्हें समझाने की कोशिश करूंगा कि भाई इस तरीके से मत कर। या I will convince him not to do like this because I will try to persuade him giving some suggestions, उसे जो है यहाँ पे कुछ सजेशंस देने की कोशिश करूंगा। I will tell him the importance of public property, है ना, ये जो पब्लिक प्रॉपर्टी है ये हमारी सबकी है, ये मैं इसका इंपॉर्टेंस उसको बोलने की कोशिश करूंगा। या फिर I will inform the nearest police station, अगर से फिर तब भी वो नहीं माने, जैसे कि लातों के भूत बातों से नहीं मानते, अगर से उसने ऐसा कर दिया तो फिर मैं क्या करूंगा, अगर वो फिर भी मेरी बात नहीं मानने की मानने की सोचेगा तो फिर मैं उसे जो है पुलिस स्टेशन में इसकी खबर दे दूंगा। इस तरीके से अगर से आप लिखते हो, या फिर इसके अलावा भी और कुछ पॉइंट्स अगर आप लोगों के जहन में आते हैं, आपके माइंड में आते हैं, तो वो भी आप लिख सकते हो, क्योंकि ये पर्सनल रिस्पॉन्स का क्वेश्चन है। ज़रूरी नहीं कि एक बच्चा जो लिखे सारे के सारे बच्चे ने वही लिखना चाहिए, ये जो या फिर मुझे जो लगता है सिर्फ आप वही लिखो, ठीक है। ये ये जो क्वेश्चन था पर्सनल रिस्पॉन्स का, दो क्वेश्चन दो मार्क्स के लिए। Do as directed, ये नेक्स्ट क्वेश्चन है। The policeman refuse to accept Soapy even as a clue. यहां पे लिखा हुआ है ट्रांसफॉर्म अ निगेटिव स्टेटमेंट। ये जो स्टेटमेंट है इसको हमें निगेटिव स्टेटमेंट में ट्रांसफॉर्म करके लिखना है। अब ये आसान है क्योंकि हमें यहां पे दिए हुए हैं चार ऑप्शन, चारों ऑप्शन में से हमें जो है एक ऑप्शन करेक्ट करके लिखना है। ओके, देखिए अब यहां पे क्या है, हम अच्छे तरीके से देखेंगे कि निगेटिव सेंटेंस कौन सा आएगा। The policeman didn't accept Soapy even as a clue. The policeman didn't accept Soapy even as a clue. ये जो एक नंबर का स्टेटमेंट है ये रहेगा असली निगेटिव स्टेटमेंट। ओके, ठीक। अब नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Don't you think that I might have had something to do with it, said Soapy. अब ये जो स्टेटमेंट है इसे हमें इनडायरेक्ट स्पीच के अंदर लिखना है, इनडायरेक्ट स्पीच बनवानी है। अब हमें कोई मन से तो बनाना नहीं है, क्योंकि हमें जो लिखा हुआ है चार ऑप्शन दिए हुए हैं, चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन करेक्ट करके हमें सिर्फ चूज करके लिख देना है। तो इसके जवाब में हम लोग क्या लिखेंगे, देखिए यहाँ पे जो सेकेंड नंबर का जो ऑप्शन है, सेकेंड नंबर वाला, Soapy asked if he didn't think that he might have had something to do with that, ये रहेगा इसका करेक्ट आंसर। ठीक है, और ये ये एक क्वेश्चन और ये एक क्वेश्चन दो मार्क्स के लिए हमें पूछे गए थे। ठीक है, उसके बाद और एक दो मार्क्स का हमें यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, match the words in column A with column B. यहाँ पे दो कॉलम दिए हुए हैं, हमें मैच द पेयर्स करने हैं। अब देखिए आसान है, ये भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि ये जो पैसेज है वो हमें दिया हुआ है, तो वो हमारे ये जो चार्ट है हमें हमारे पैसेज के ऊपर दिया हुआ है। ठीक है, इसलिए हम आसानी से लिख सकते हैं। अब स्ट्रॉल है, स्ट्रॉल, स्ट्रॉल के आगे हमें यहाँ पांच ऑप्शंस दिए हुए हैं। इसका जो जवाब है walk in a leisurely way, यानी बड़े ही आनंदित तौर पे से चलना, walk in a leisurely way, यानी यहां हम इसके जवाब में लिख देंगे इसकी जोड़ में बी।
ओके, डिकाडेंट, डिकाडेंट का मतलब होता है कि बहुत ज्यादा पुराना। जैसे हमें पता है कि सोपी का जो शूज थे वो डिकाडेंट थे, ठीक है, डिकाडेंट यानी बहुत पुराना। अब यहां देखिए cold oh sorry old and worn out, C number में जो दिया हुआ है, ये बहुत पुराना जो कि खराब होने को आया हुआ। अब यहां दिया है लिम्बो, लिम्बो यानी स्वर्ग और नर्क दोनों के बीच की जगह, जिसे यहां पे लिम्बो बोला गया है। अब यहां हम क्या बोलेंगे, ये देखिए border place between heaven and hell, ये लिखेंगे हम यहां पे, इसका जवाब ए, ठीक है। कवेटेड, कवेटेड यानी बहुत ज्यादा उत्साह के साथ, ग्रेटली डिजायर, ठीक है, यानी इसका जवाब आ जाएगा ई। तो इस तरीके से बच्चों हम लोग जो है ये मैच the column complete कर सकते हैं। ओके, ठीक है, तो ये हमने पूरा के पूरा जो है पैसेज इसके आंसर्स देख लिए। अब नेक्स्ट वाला पैसेज फौरन शुरू करते हैं क्योंकि हमारे पास टाइम बहुत कम है, ठीक है। ओके, देखिए यहां एक फिर से एक पैसेज दिया हुआ है और ये जो पैसेज है ये है बिग डेटा बिग इनसाइट का, ठीक है। बिग डेटा बिग इनसाइट ये भी जो चैप्टर है वो हमने अच्छे तरीके से आप लोगों को पढ़ाया हुआ है। अगर से आपने नहीं सीखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने उसके, अ, उसकी लिंक दी हुई है, वो लिंक से जाके आप उसको और अच्छे तरीके से पढ़ाई कर सकते हो, ठीक है। चलिए अब हम यहाँ पे फिर से एक बार पैसेज नहीं पढ़ने वाले हैं, पैसेज के बदले हम लोग डायरेक्टली क्या करेंगे, इसके क्वेश्चन और आंसर्स की तरफ बढ़ेंगे। ओके, चलिए देखिए यहाँ पे question number 1, simple factual question दिया हुआ है। आप देखिए, arrange the given sentence in the order to summarise the extract according to proper occurrence. हमें जो है यहाँ पे अरेंज करना है सिर्फ सीक्वेंस के हिसाब से। ये जो चार स्टेटमेंट दिए हुए हैं, ये चार स्टेटमेंट हमें सीक्वेंसली अच्छे तरीके से अरेंज करके लिखने हैं। अब मैं आप लोगों को बोल देता हूं कि किस तरीके से ये इसका जो आंसर है वो आएगा। ओके, चलिए तो एक नंबर पे आएगा सेकेंड वाला जो स्टेटमेंट है ये, every online activity is store in big data, ये रहेगा। यहां पे मैं जो है, अ, लाइन नंबर लिख देता हूं, ठीक है, 1 नंबर। उसके बाद आएगा जो थर्ड वाला जो, अ, स्टेटमेंट है, big data is comprehensible due to big data analysis, analytics, ये रहेगा सेकेंड वाला। उसके बाद अगर हम देखें चौथी वाली जो लाइन है, the industries gain advantage from the big data, ये रहेगा थर्ड वाला स्टेटमेंट। और एक नंबर वाला स्टेटमेंट रहेगा 4 नंबर पे, ठीक है, big data improve the logistic services, ये हो, ठीक है। तो इस तरीके से हम जो इसे अरेंज कर लेंगे। हाँ, अब ये हो गया 2 मार्क्स के लिए, और 2 मार्क्स के लिए हमें है big data analytics play a vital role, justify. हमें जस्टिफाई करना है। क्या जस्टिफाई करना है कि बिग डेटा एनालिटिक्स जो है वो बहुत वाइटल रोल प्ले करता है हम कर सकते हैं, आसानी से कर सकते हैं, है ना। यहाँ पे मैं आपको जो है स्क्रीन के ऊपर, अ, एक फ्रेम दिखा रहा हूं। देखिए, the big data analytics is very important for industries and companies. Big data analytics is used to give insight that were previously incomprehensible. It helps to co- uncover information such as hidden patterns, unknown correlations, market trends, and customer preferences. All the industries are trying to reap the maximum benefit from it. अगर इसमें से हमने कोई तीन पॉइंट भी लिख दिए तब भी हमें जो है मैक्सिमम मार्क्स यहाँ से मिल जाएंगे। ठीक है, ये दो मार्क्स का क्वेश्चन हो गया। उसके बाद question number third, big data is a great challenge to present computing technologies, explain. अब यहां हमें फिर से एक बार एक्सप्लेन करना है। एक्सप्लेन करने वाला जो क्वेश्चन है हमें एटलीस्ट थर्टी, थर्टी वर्ड्स के अंदर लिखना है। ये भी मैं आपको जो है स्क्रीन के ऊपर दिखा दे रहा हूं, आप लोगों को समझ आ रहा होगा कि डेटा can be petabytes और hexabyte of data consisting of billions to trillions of records of million of people, all from different sources, from example web sales, customer connects, contact centers, social media, mobile data and so on. The data available to industries and companies is enormously increasing in volume, variation, velocity, veracity and value. Such big data is easy to obtain, but so massive that it challenges the current computing technologies. अगर आप इस तरीके से लिखते हो या इसमें से, अ, एटलीस्ट हाफ पॉइंट भी अगर लिख लेते हो तब भी आपको यहाँ टू आउट ऑफ टू मार्क्स मिल जाएंगे। ठीक है, ए फोर वाला क्वेश्चन देखते हैं। We tend to refer to certain features of the product or services before order. Give reasons for such conduct. हमें यहाँ पे ये पर्सनल रिस्पॉन्स वाला क्वेश्चन दिया है कि क्या we tend to refer to certain features of the product of service before order. हम जो है कोई भी ऑर्डर देने से पहले, कोई भी प्रोडक्ट खरीदने से पहले उसके बारे में काफ़ी सारी चीज़ें देख लेते हैं। आप क्या कर, आप ऐसा करने की वजह यानी रीजंस आप बताओ। तो देखिए यहाँ पे हम लोग ऐसा लिख सकते हैं, मैं ओरली आप लोगों को बोल देता हूँ कि we tend to refer to certain features of the product of और services before order because we wish to get the best product. हमें बेस्ट प्रोडक्ट खरीदने की तमन्ना होती है। We wish to get all the qualities features that we require. हमें उसकी सारी क्वालिटीज पता होनी चाहिए। We think about its durability, हम उसके बारे में सोचते हैं कि वो कितना ज़्यादा दिनों तक ड्यूरेबल रहेगा। या फिर to make sure the availability of spare parts and service centre, हम उसके स्पेयर पार्ट्स है, उसके सर्विस सेंटर है या नहीं है, ये भी चीज़ें जो है बार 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 जो है वो जानने की कोशिश करते रहते हैं। To compare with order product, हम दूसरे प्रोडक्ट के साथ उसको, उसका कंपेरिजन कर लेते हैं। या फिर, uh, not to repeat in the future, या फिर हम जो चीज़ें, uh, करते हैं या फिर आ, हम इस तरीके से बोल सकते हैं कि to inquire about its advantages features, है ना। अब हमसे जो गलतियां हो गई वो नेक्स्ट टाइम ना हो, या फिर हमें जो है inquire about its advance feature, उसके और कोई एडवांस फीचर है क्या, इसके बारे में भी हम लोग जो है अच्छे तरीके से इंक्वायरी कर सकते हैं। तो ये हो गया पर्सनल रिस्पॉन्स वाला क्वेश्चन। इसके बाद do as directed में एक क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन है एक्चुअली, जो कि हमें यहाँ पे ग्रामर के ऊपर पूछा गया है। देखिए, if you have order something online you can track the location of your goods in transit. अभी इसके बारे में हमें क्या करने को बोला है, ये ब्रैकेट में दिया हुआ है, choose correct alternative to use after plus I N G. हमें जो है यहाँ पे आफ्टर प्लस I N G वाला फॉर्म चूज करके लिखना है। चार ऑप्शंस हमें दिए हुए, सेंटेंस ये रहा और ये रहे उसके चार ऑप्शंस। आप लोग जो है चाहे तो वीडियो को पॉज करके यहाँ पे पढ़ सकते हो। मैं चार के चार ऑप्शंस यहाँ पे पढ़ूंगा तो ये वीडियो इतनी लंबी हो जाएगी कि आप लोग बोर हो जाओगे और ये वीडियो छोड़ के भाग जाओगे। इसलिए जो है हम लोग कम से कम टाइम के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा लिखने की कोशिश करेंगे, क्योंकि हमें जो है सॉल्यूशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे देखिए सेकेंड नंबर वाला जो ऑप्शन है, after according something online you can track the location of the goods in transit, ये जो रहेगा इसका सही से आंसर रहेगा। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, big data analytics is the complex process. यहां हमें क्या करना है, choose correct alternative to change the sentence as negative sentence. हमें ये जो सेंटेंस दिख रहा है ये सेंटेंस का निगेटिव सेंटेंस बनाकर लिखना है। मन से तो हमें कुछ भी नहीं बनाना है, हमें करना है सिर्फ यहाँ पे चार में से एक ऑप्शन को सिलेक्ट। अब देखिए जो चार नंबर का जो सेंटेंस आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे, big data analytics is not the simple process, ये रहेगा इसका निगेटिव सेंटेंस। ठीक है, अब जो है इसमें लास्ट वाला question, pick out the antonyms of the following words from the passage. कुछ नीचे हमें वर्ड्स दिए हुए हैं और उन वर्ड्स का जो है एंटोनिम्स हमें करना है। वर्ड्स हमें नेक्स्ट पेज के ऊपर दिया हुआ है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पे अंडरस्टैंडेबल, ठीक है, पहला वाला जो वर्ड है वो है अंडरस्टैंडेबल। अब अंडरस्टैंडेबल का अपोजिट वर्ड हमें लिखना है, तो इनकॉम्प्रिहेंसिबल ऐसा हम लोग लिख सकते हैं। ठीक है, इनकॉम्प्रिहेंसिबल, ठीक है, ये हो गया अंडरस्टैंडेबल का। अब जो सेकंड है हाइड, हाइड का अपोजिट वर्ड एंटोनिम्स रहेगा अनकवर। ठीक है, मैं ऊपर लिख देता हूं अनकवर। ठीक है, उसके बाद रहेगा अवेलेबल। अवेलेबल का यहां पे पैसेज के अंदर जो दिया हुआ है वो दो शब्द है, एक तो है हिडन, हिडन दिया हुआ है या फिर दिया हुआ है क्लोज्ड, क्लोज्ड। ठीक है, उसके बाद है सिमिलर, सिमिलर का जो एंटोनिम्स है वो रहेगा डिफरेंट। ठीक है, डिफरेंट।
डिफरेंट. इस तरीके से अगर लिख देंगे तो यहाँ पे हमें दो मार्क्स आसानी के साथ मिल जाएंगे। ठीक है बच्चों, तो आगे के जो QUESTION BANK है उसका सॉल्यूशन हम देंगे अगले वीडियोस के अंदर, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी सारी लंबी हो गई है। और अगले वीडियो की जो लिंक है वो भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी हुई है, वहां जाके आप स्टडी कर लो। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों तक भी इसे शेयर कीजिए और नीचे जो लाल रंग का बटन है उसे प्रेस भी कीजिए ताकि जब भी नया वीडियो आएगा उसकी नोटिफिकेशन आपको आसानी के साथ मिल जाया करेगी। Thank you.